पैट्रियोन और अन्यमाधिमयों से नेशनल दस्तक का सहयोग करने वाले सभी दर्सकों का बहुत-बहुत सुक्रिया आपके सहयोग से ही बहुजन मीडिया को नई उचाई मिल रही है और मनवल और अधिक बढ़ रहा है आसा है आगे भी आप हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहेंगे धन्यवाद पंदर जुन को गलवान घाटी में भारत और चीन के सैनिकों के बीच हुए जड़प में 20 भारतिय जवान सहादत को प्राप्थ हो गए विपक्षी पार्टियों ने इस घटना को लेकर सरकार से तीखे सवाल किये कॉंग्रिस नेता रहूल गांधी ने पूछा कि हमारे सैनिकों को सीमा पर किसने निहत्ता बेजा वही आव 140 से अधिक पुर्व सैनिय अधिकारियों ने इस घटना के पीछे खूफिया एजेंसियों की नाकामियों को जिम्मेदार ठहराया है इस बारे में पुर्व सैनिय अधिकारियों ने पियम मोदी को पत्र लिखा है और चीनी गुसपैट को लेकर जवाब देने की मांग की है इस पत्र में खास तोर पर प्रधानमंत्री मोदी के उस बयान का जिकर किया गया है जिसमें उन्होंने भारतिय सीमा में किसी भी गुसपैट की बात से इनकार किया था गलवान घाटी में चल रहे तनाव को लेकर पियम मोदी ने देश की जनता को संबोधित करते हुए कहा था कि हमारी सीमाएं सुरक्षित हैं और कोई भी हमारे सीमा के करीब नहीं है भारतिय सैनिकों ने भी चीनी सैनिकों के किसी भी पोश्ट पर कोई कबजा नहीं किया है पुर्व सैने अधिकारियों ने कहा कि पीम के बयान का बीजिंग ने उल्लेक करते हुए पुरी गलवान घाटी पर अपना दावा पेस कर दिया था हाला की बाद में प्राइम मनिश्टर आफिस को पीम मोदी के बयान के बारे में सफाई देनी पड़ी पीमो की तरफ से कहा गया कि पीम का बयान गलवान घाटी में हुए जड़ब के संदर्व में दिया गया है आपको बता दिकी प्रधानमंत्री मोधी के बयान पर देश के पुरुव प्रधानमंत्री मनमोहन सिंग ने भी आपत्ती जताई थी और कहा था कि प्रधानमंत्री को कोई ऐसा बयान नहीं देना चाहिए जिससे चीन के दावो को मजबूती मिले चिठी में कहा गया है कि असपष्ट, मौखिक और विरोधा भासी बयान का चीन ने फाइदा उठाया पत्र में सैन्य अधिकारियों ने मांग की है कि राजनिती नेत्रुत्व और राष्टपती तथ्यों की जाच के लिए एक समिती बनाई जाए जो लद्दाक और अरुनाचल परदेश में चीनी गुसपैट जमीन कबजाने की जाज करे और एक तैय समय में अपनी रिपोर्ट संसद में पेस करे टेलिग्राफ की एक रिपोर्ट के अनुसार यह पत्र पुर्व नौ सेना अध्यक्ष एड्मिरल रामदास के द्वारा लिखी गई है जिसे 143 पुर्व सेने अधिकारियों ने समर्थन दिया है पत्र में रक्षा मंतरी राजनात सिंग और सीडियेस जनरल विपिन रावत और तीनो सिनाओ के परमुख को भी संबोधित किया गया है पत्र के जरिये पुर्व सेने अधिकारियों ने सरकार से अपील की है कि देश को सेकुलर अधार पर एक जूट रखा जाए लोगों का धर्म जाती के अधार पर बटवारे को रोका जाना चाहिए और इसे लेकर एक पॉलिसी बनानी चाहिए इसके अलावा पुर्व सेने अधिकारियों ने सभी पोडोसी देशों के साथ सीमा को लेकर चल रहे विवाद को सुल जाने के लिए भी अपील की है नमस्कार नेशनल दस्तक अपनी आर्थिक जरुरतों को पूरा करने के लिए अपनी ओडियंस पर निरबर है बहुजन समाज से संबंदित मुद्दों को उठाने के कारण यूटूब की तरफ से नेशनल दस्तक की कई वीडियों पर एड्स नहीं दी जाती जिसके कारण हमें आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है आपका एक छोटा सा कदम बहुजन मीडिया को बचा सकता है आपके सयोग और सहायता के कारण ही हमने अभी तक यह मुकाम हासिल किया है नेशनल दस्तक को आप पैट्रियों के जरिये सपोर्ट कर सकते हैं इसके साथ ही आप अन्य माध्यमों जैसे UPI, Google Pay, Debit Card, Wallet, Phone Pay आदी से भी हमारी मदद कर सकते हैं जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है पैट्रियों पर आप हमें प्रतिमाह 2 डॉलर यानी 140 उर्पे प्रतिमाह से हमारे साथ जुड़ सकते हैं दूसरे माध्यमों में रासी की कोई सीमा नहीं है आपके सहयोग से ही बहुजन मीडिया को एक नई दिसा मिली है और इसी अभी एक नए मुकाम तक लेकर जाना बाकी है जो आपके साथ की बिना संभव नहीं है आपसे डारेक्ट फंडिंग से हम आपके अधीन हो जाएंगे और एक स्वतंत्र मीडिया के तौर पर समाज की आवाज को बुलंद कर पाएंगे धन्यवाद निशनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह निशनल दस्तक के सपोर्टर फर्म को भड़ें ताकि हम सीधे आपसे जूर सके निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निसर दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें लाइक करें, कमेंट जरूर करें